सब्सक्राइब टेक्निकल फ्रिक्स एंड प्रेश दा बेल आइकन और क्या फिल्म चल रहा सब बड़ी या आज मैं आपको बताऊंगा फोन के प्रो कैमरा मोड के बारे में जैसे डेसलर में आटो और मैनुल होता है वैसे फोन में भी होता है जो हम रेगुलर बेसेस पे यू फोकस हो वो सब भी हम मलब सेट कर सकते हैं काफी सारे लोग इसको जानते भी यूज क्यूंद करते इसका मेन वजह कि उन्हें यूज पता नहीं और क्विकली फोटो लेना चाहते हम नॉर्मली आटो मोड पे लेते बड़ काफी टाइम यह मलब सही नहीं आपाता तो आज इस वीडियो में उसका मैं पूरा यूज बताऊंगा एक एक चीज के बारे में और कैसे अब कमाल कमाल के फोटो वगरा ले सकते हैं अपने फोन के कैमरे के प्रो जो मोड को यूज करके मैं हूँ शानतनू आप देखरें टेक्निकल फ्रीक शेडिव चैनल पूरी जानकारी के लिए वीडियो आखरी तक देखिए जैसा कि मैंने भी बता है जो आटो मोडे सबसे यादा यूज होता क्योंकि बाइडिफॉल्ट आटो मोड पर फोन का कैमरा खुलता है लोग प्रो वगरा में नहीं चाते क्योंकि उन्हें लगता है कि प्रो वगरा में सैटिंग्स कै मैंने प्रो मोड पर गया मुझे को समझ ही नहीं आ रहा था दूंदली फोटो थी कभी पुरी स्क्रीन ब्लैक हो जाती तो मुझे उस्टाब अपरिचर आयसे बगरा के बार में पता नहीं था मैंने सुच एक डेडिकाड़ वीडियो बनना चाहिए इसके लिए कि फोन के प आपको मिलेगा ही मिलेगा और जो सारे सेटिंग से एक ही टाइप कि आपको बस कंसेफ्ट समझना है कि कैसे काम हो रहा है और साथी साथ तो आपको पैनरोमा बगरा मिलता है वैसे आपको प्रो भी मिलेगा जैसे इस कैमने में सैमसंग का फोन है मेरा एसिक सैज जिसमें इस फोन का प्रो मोड आपको दिख जाएगा जैसे आटो प्रो प्रो में जाओगे तो आपको मलब नीचे कुछ सेटिंग से आ जाएंगे जिसका आपको सेट अप करना है सबसे पहले मैं इनके बारे में बता देता हूं क्योंकि इनके बारे में जानोगे तभी आप सेख पा ह इस में पार नहीं आपके फोन में काफी सारी हो सकते है तो फाल तो भी हो सकते जो में चार चीज human truth हो में आपको पताथो सबसे पहले आता हूं कि आई-ए-स ए recording इस एक ट उफिस्टिटी होती है याप artificial light लए 282asan जो और साइफ पं चाहरी आपके तो में ditालता है नमनने शि आपको देखना परफेक्ट कौन सा है मेरे हिसाब से 100-200-250 तक ISO लेवल ठीक है इससे ज्यादा अगर जाओगे तो मलब आपको फोटो बिल्कुल वैसी आएगी वैसे जो नॉइस वाली अगर आपका कंडिशन ऐसा है कि आपको ISO मलब हाई करना ही पड़ेगा और ज्यादा तो क जाओंगा वीडियो बनाओंगा तब आपको बताओंगा इसमें जो सबसे जादा इंपोर्टेंट है मतलब कितने देर तक शटर खुला रहेगा जैसे कैमरा का जो सटर है जितनी देर खुला रहेगा उतनी ज्यादा लाइट लेगा और उतनी क्लियर फोटो आएगी उतनी मतलब अच्छी फोटो आएगी इसका मतलब यहनी कि बहुत जादा कर दो पूरी लाइट आजाए इमेज सफेद सपेद हो जाए तो बाइडिफॉल्ट जैसे आटो है आपको स्लाइट करके चेक करना कौन सा लाइट आपके लिए परफेक्ट है कितनी देर के लिए आपको देखना है मैनुएली मलब अपने आखों से कि मलब फोटो कैसा लगेगा प्रिव्यू क्योंकि दिखता जाता है उसके बाद आपका मलब वाइड बैलेंस आता है कि आप किस कंडिशन में शूट कर रहे हो जैसे इंडोर लाइट है आउट्डोर लाइट है नाइट ह है मलब थोड़ा अंधेरा टाइप का है क्लावडी है यहां आपको मलब हीू साचुरेशन टाइप का विक स्लाइडर मिल जाता है जिससे आप ट्रेंपेचर वगरा सेट कर सकते हो फिर आता फोकस का मैनुएल फोकस बैडिफॉर्ड आटो फोकस करता है बड़ अब अब करके दिखाता हूं कुछ फोटो क्लिक करके दिखा रहा हूं कैसे प्रो मोड में बढ़िया फोटो आएगी और जैसा आप चाहते वैसी फोटो आएगी कि कितना लाइट अंदर ले कितना आये सो और एक मलब प्रफेशनल लिमें स्टैप का बन गया जैसे एक फोटो जैसे म मीशर छाहिका हो सब्सक्राइब जु스छ कि फोन और क्लिक कर रहा हूं तो आपको आप सेखते कि कितना आपके फोन में और भी औौभी आपकी अप्सेंस नहीं की इसे कि अप kan यह है नीव Scottish व्यूटि क्लिकर सकते हूं तो आपको आप देख सकते कि वीडियो में आपने देखा वीडियो के प्रो मोड को कैसे यूज करते हैं जिसका इमेज मंचा ही इमेज ले सकते हो जैसा आप एक्चुएली चाहते हैं और मैंने सेंपल्स भी दिखाए कि कितना ज्यादा फर्क है काफी टाइम आटो मोड अच्छा लेता क्योंकि मैंनुल हम अगर आपको एक टाइम लगा कि अगर लेना है फोटो बढ़िया से तो मैनुल मोड जो प्रो मोड है जो काफी अच्छा रहता है मैं उजली नहीं लेता क्योंकि मुझे जल्दी जल्दी फोटोस क्लिक करना होता है बट अगर मुझे किसी एक चीज की सही फोटो चाही होती तो मैं प्रो मोड भी हमेसा प्रिफर करता हूं हमेसा प्रो मोड पर फोटोस क्लिक करता हूं उमीद करता आपको वीडियो अच्छी लेगी होगी वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक करें अगर आपको कुछ पूछना है नहीं वीडियो को शेशन देना तो न नीचे कमेंट करके बता देना वीडियो जादा शादा शेयर करो अपने सभी दोस्तों को जो फोटोग्राफी पसंद करते हैं और फोन यूस करते हैं उन्हें बोलो कि ऐसा भी कुछ है देख इससे क्या क्या मलब बहुत कमाल की फोटोस ले सकता तो ऐसे उसे बता देना चैनल सब्सक्राइब कर रखा तो सब्सक्राइब करो बैल लाकें दबाओ आज के लिए बस इतना ही मैं मिलोंगा आपसे एकली वीडियो में जल्ट बाई